हालो और विल्कम फ्रेंट्स आज की ये वीडियो माइक्रोसॉट एक्सल की है और एक्सल में क्या सिखेंगे आई आपको देखाता हूँ ये देखिए यहाँ पर नेम और नमबर दोनों लिखे हुए है अब नेम लिखा हुए है नमबर भी लिखा हुए है दोनों चीजे लिखे हुए है अब शॉर्टिंग करनी है ठीक है और नेम भी देखिए कैसा लिखा हुआ है नेम इस तरीके से लिखा गया है कि दोनों ही में बहुत सारी चीजे सेम हैं, जैसे कि यह राजू है, तो R से स्टार्ट हो रहा है, पिर अगला नमबर A है, पिर यहां पर भी देखिए, रामु भी R से स्टार्ट हो रहा है, और अगला जो इसका अलफबेट है, वो A है, ठीक है, तो शौर्टिंग यह कैसे होगी, तो पर यह आ गया, आप A से Z के क्रम में short करना चाते हैं, या Z से A के क्रम में short करना चाते हैं, यह देख लीजे, दोनों चीज़े available हैं, अगर आप A से Z करते हैं, तो यह कुछ इस तरीके से short करके आपको दे देगा, पहले तो number ही short करेगा, यह बाद में आपको text short करके देगा, ठीक है, अब सब पोच कीजिए कि बीच में कोई और नेम आपने insert करा दिया, ठीक है, यहाँ पर insert पे आए, एक नई, यहाँ जो है, row insert करा आया, और यहाँ लिख दिया like अभी, ठीक है, एक नाम और लिख दिया अभी, तो अभी इसको short करने के लिए, आप फिर वापिस यहाँ पर जाएए, और फिर इसको दुबारा से short करिए, यहाँ से यह से, जिट के क्रम में short करेंगे, तो यहाँ जो alphabet है, alphabet वाला shorting जो है, नीचे आएगा, बाकी number वाला shorting उपर आएगा, कुछ इस तरीके से यह short करेगा, यहाँ पर एक custom short का भी option आपको मिल जाता है, तो यहाँ पर जब जाएगे, तो आपको बहुत सारे option दिखाई पड़ेंगे, यहाँ आप color के base पे भी short कर सकते हैं, यह चीजे मैंने सिखाई है, बहुत सारे videos में, कई videos में मैंने यह बाते बताई हैं, तो अभी इसको छोड़ते हैं, यह चीज, I hope कि आपको समझ में आए वही होगी, कि shorting कैसे होगी, ठीक है, अगर आप text लिखते हैं और number लिखते हैं, तो दोनों को short करेंगे तो text लिखते लास्ट में नीचे आएगा number पहले short करेगा, ठीक है